Hello everyone, welcome to Poonam's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चटनी की रेसिपी। ये चटनी आप Dosa, इडली, Vada, Mysore Bajji सभी के साथ बड़े आराम से खा सकते हैं। अगर आपने इस तरह एक बार चटनी बना ली तो Dosa इडली से ज़्यादा आप चटनी खाना ही पसंद करेंगे। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मिक्सर के जार में डाल देंगे एक कप मूंगफली। ये रोस्टेड वाली मूंगफली है। अब हम इसके अंदर डालेंगे आधा कप भुने हुए चने की दाल। आप इसे फुटाने की दाल या दालवा भी कह सकते हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे वन फोर्थ कप गीला नारियल, जिसे मैंने काट कर छोटे छोटे पीसेस में कर कर ले लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे मैंने छील कर छोटे पीसेस में कर कर ले लिया है। अब इसके अंदर जाएगा जीरा, तो यहाँ पर मैंने एक छोटी चम्मच जीरा डाला है। अब हम इसके अंदर डालेंगे दो हरी मिर्च। यहाँ पर आप इमली भी डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर इमली या नींबू का जूस नहीं डाला है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच नमक और आधा कप पानी और मिक्सर के जार को बंद कर कर हम इसके फाइन पेस्ट बना लेंगे। अगर आपको इसे पीसते समय पानी की ज़रूरत पड़े तो और भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए बहुत ही परफेक्टली हमारी चटनी पीसकर तैयार है। बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी इसकी आ चुकी है। अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल के अंदर। अगर आपको गाढ़ी चटनी पसंद नहीं है तो इसके अंदर आप दो से तीन चम्मच पानी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब लगा लेते हैं चटनी के ऊपर तड़का। तो एक पैन के अंदर मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया। तेल गर्म होते हैं हम इसके अंदर एक चम्मच राई जीरा डालेंगे। अब हम इसके अंदर डाल देंगे एक बड़ा चम्मच उड़द की दाल। उड़द की दाल को हम अच्छे से गोल्डन होने देंगे। जैसे ही उड़द दाल गोल्डन हो जाए हम इसके अंदर डाल देंगे सूखी हुई लाल मिर्च। तो यहाँ पर मैंने दो लाल मिर्च डाली है। यहाँ डाल रही हूँ मैं आठ से दस करी पत्ते और इन सभी को अच्छे से तड़कने देंगे। ये लीजिए हमारा तड़का तैयार है। तो अब हम इसे डाल देंगे चटनी के ऊपर। तो ये लीजिए बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही डिलीशियस सी चटनी बनकर तैयार है। इस तरीके की चटनी अगर आपको मिल जाए तो सांभर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस चटनी से आप इडली, Dosa या Vada कुछ भी बना खाइए, बहुत मज़ा आएगा। अगर ऐसी चटनी आपने बना ली तो आप इडली Dosa से ज़्यादा चटनी ही खाना पसंद करेंगे। तो कैसे लगी आपको हमारी रेसिपी हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताना। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.